आज हम गुजरात के काटियावार प्राइदी नवानगर के एक रियासत महराजा जाम साहिब डिगविजय सिंग जी के बारे में जानेंगे जिन्होंने अपने माहान कारे के चलते 640 पोलश बच्चों और औरतों को भारत के बालाचडी जाम नगर में शरन दी थी जब पोलेन देश के हालात बड़े बुरे थे वर्ल्ड वर्ड तु के चलते तो आये चलिए जानते हैं महराजा दिगविजय सिंग जी के बारे में जिन्होंने भारत में लिटल पोलेन स्तापित किया था एक सितंबर 1949 को जर्मन सेना ने पोलेन पर आक्रबन कर दिया ये दूसरे विश्व युद्ध की शुरुवात थी 17 सितंबर 1949 को पोलेन के बचे हुए हिस्से पर सोवियत संग ने हमला कर दिया हमलावरों का इरादा ये था कि पोलेन को दुनिया के नक्षे से मिटा दिया जाए कबजा करने वाले दोनों देशों ने पोलेन के नागरिकों का दमन शुरू कर दिया और इसमें निहत्थे नागरिकों को आतंक का निशाना बनाने वाली सत्ता के इस्तिमाल, जनसंगहार, कैद, जबरन मजदूरी और पोलंड के लोगों को सोवियत संग के सुदूर इलाकों में बसाने जैसे तरीकी अपनाए गए। मुश्किल सफर और उसके बाद की सक्त जिन्दगी में बहुत कम लोग जीवित बचे। पोलंड के नागरिकों को आश्रय देने के लिए अपने घर के दर्वाजे खोल दिये। ये फिल्म भारत के नवानगर के महराजा जाम सहब दिगविजय सिंजी द्वारप्रदर्शित असाधारन सद्भावना और उदार्ता की दास्तान है। जिनोंने पोलंड के लगभग एक हजार बच्चों की जिन्दगी, उनके बच्पन और उनकी उम्मीदों की अनमोल मान्यताओं को बचाने में मदद की। मैं यहां इस जमी पर चौधी बार आया हूँ और बताने लेकिन ये शायद आखरी बार हो। पर ये जगए हमेशा मेरे दिल में बसी रहेगी। इतिहास और इतिहास कारों की याददाश्ट में ये साल बहुत गहराई से नक्ष है। भारतिय उप महध्वीप में राष्ट्रपिता कहलाने वाले मोहंदास करमचन गांधी अहिंसक विरोध के माध्यम से एक निरंकुष सत्ता का अंत करने की दिशा में पहला कदम उठा रहे थे। और उधर पूरे यॉरोप में जबरदस्त हिंसा का महौल बन रहा था। ये आगास था दूसरे विश्व युद्ध का। एक दूसरे पर हमला नहीं करने के रिवेंट्रॉप मॉलोटोव पैक्ट पर हस्ताक्षर किये गए और इसके साथ ही इसमें पोलिण के विभाजन की भी एक गुप्त शर्थ रखी गई थी। एक सितंबर 1949 को नाजी थर्ड राइट ने पोलिण पर हमला कर दिया और 17 सितंबर को सोवियत संग ने भी पोलिण पर आक्रमन कर दिया। फरवरी 1940 से जून 1941 के बीच सोवियत अधिकारियों ने पोलिण के पूरवी हिस्से में पोलिश नागरिकों को सोवियत संग के सुदूर हिस्सों में निर्वासित करने के चार बड़े अभियान चलाए। इसकी चपेट में आए पोलन के नागरिकों की संख्या सोवियत संग के अनुसार 3,25,000 से ज्यादा और पोलन के मताबिक इस से कई गुना ज्यादा थी मेरे पास एक माउथ और गन था जो उस वक्त मेरे हाथों में था हम बाहर निकल कर एक ट्रक पर चड़ गए वो पहले से ही लोगों से भरा हुआ था हम बहुत टरे हुए थे मुझे ही पता चला कि मेरे पिता की मृत्यू हो गई थी और तब से आज तक मैंने कभी वो प्रार्थना नहीं की जिस पर मुझे भरोसा था कि उससे मदद मिलेगी मैं लगभग 6 साल का था मेरी माने पूछा कि वो कहां है वो कहां जा सकता है तो प्रिंसिपल ने कहा कि जाओ कबरिस्तान में देख कर आओ मैं किसी तर ऐसे चुपके से खुली खिर्की के पास पहुचने में काम्याब हो गया मैंने आकरी बार अपनी माँ को उसी वक्त देखा था ऐसे मुश्किल हालात में निर्वासन में बनी पूलन की सरकार के पहले प्रधानमंत्री और सशस्त्र सेनाओं के कमांडर इंचीफ जिनरल सिकॉर्सकी ने इंग्लिन के ततकालीम प्रधानमंत्री सव विंस्टन चोर्चिल को पत्र लिख कर पूलन के खजाने यानि वहां के भूखे बच्चों की सुरक्षा करने और उन्हें सेहत मंद आबु हवा वाले ऐसे देश में ले जाने का नुरोध किया जो युद्ध से सुरक्षित थे इस अपील पर सबसे पहले गौर करने वालों में से एक था भारत इन छोटी छोटी मासूम बच्चों की पुकार भारत में गुजरात के काठियावार प्रायदूइप ने एक रियासत नवा नगर के महराजा जाम सहब दिगविजे सिंजी ने सुनी भारत शौर्य और परंपराओं की सम्रुध इतिहास वाला देश है जो अपने महमानों को भगवान मानता है मैं महराजा के लिए पोलिण में चर्चित नाम दगुड महराजा यानि अच्छे महराजा का इस्तेमाल करना चाहूंगा वो चेंबर आफ इंडियन प्रिंसेस की अगुवाई कर रहे थे और बिटिश इंपीरियल वार कैबिनेट के सदस्य थे और इसी हैसियत में उन्हें पता चला कि सोवियत संग से दसियों हजार पोलिश शरणार्थियों को निकाला गया है और उनकी स्थिती बेहत खराब थी पोलिन्ड और खासकर इस सबसे भयानक युद्ध में बहुत दुखत स्थिती में अपना बच्पन बिता रहे बच्चों की दुर्दशा से द्रवित और दुखी होकर मैं किसी तरीके से मदद करना चाहता था और युद्ध की बधाली से दूर एक देश में उन्हें शरण देकर उनकी स्थिती में सुधार लाना चाहता था मुझे बहुत खुशी है कि मुझे इन बच्चों के कश्टों का निवारन करने का अवसर मिला और मुझे पोलिंड राष्ट और दमन के खिलाफ उसके लगातार जारी संघर्ष से सहानुब होती है एक ऐसा राष्ट जिसने इतनी बहादुर संताने बैदा की है मेरे पिता को पोलिंड की राजनीती में गहरी दिल्चस्पी थी और अब पोलिंड इतने शौरे के साथ संघर्ष कर रहा है पोलिंड के सैनिक सभी मोर्चों पर लड़ रहे हैं और जब दस लाख से ज्यादा पोलिश नागरिक पूरी दुनिया में बिखरे हुए हैं तब मैं इन बच्चों को बचाने के लिए हर मुम्किन कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि इतनी मुश्किलों से गुजरने के बाद जरूरी है कि वो अपनी सेहत और ताकत फिर से हासिल कर ले ताकि भविशे में वो स्वतंत्र पोलिंड में अपने कर्तव्यों का निर्वाह कर सके युद्ध से बेहाल पोलिंड और साइबेरिया के श्रम शिविरों के श्रणार थी उलाम बन चुके बच्चे न सिर्फ अपनी पहचान खो रहे थे बलकि उन्होंने अपना घर भी खो दिया था महज दस साल के उम्र के कुछ बच्चे अपने भाई बहनों के साथ अलग-अलग समूहों में हजारों मील की लंबी और कठिन यात्रा के बाद रूस से इरान, अफगानिस्तान और आज के पाकिस्तान से गुजरते हुए भारत में उस ठिकाने पर पहुँचे जहां उनकी सही तरीके से देख भाल हो सकती थी मैंने खुद को अपनी बहन और अपने भाई के साथ आश्काबाद के एक अनाथाले में पाया फिर अनाथाले के दूसरे बच्चों के साथ हम मरशाद पहुँचे फिर एक रात मेरा चोटा भाई वहां से अचानक ही गायब हो गया हम उसे ढून रहे थे कि जैसे कहां गया और तब ही ड्राइवर उसे वापस हमारे पास ले आया उस सुबा हमें ये पता चला कि उस दिन दोपहर में हम लोग परशिया और भारत की सीमा को पार करने वाले थे हमने सुबा सफर शुरू किया और मैं सीमा पर पहुँचने का बेताबी से इंतजार कर रही थी आखिरकार हमारी गाड़ियां एक जंजीर के पास रुकी यही देश की सीमा थी और फिर वहां दस्तावेजों की जाच हुई और हम आगे बढ़ गए दिल्ली के पास कई शहर थे और वहां हमें से हर एक को मिठाई का एक बड़ा डिबा मिला फिर हम मुंबई पहुच रहे थे और फिर वहां हमें कारों में बिठा कर बांज़ा ले जाये गया हम दूर से ही समुझ की गंध को महसूस कर रहे थे हमारा घर समुझ तट पर था हम बस सड़क पार करके समुझ तक पहुच जाते थे और फिर हम वहाँ पर तैर भी सकते थे उन दिनों हमें कैसे मकान में रहते थे जिसके आस पास नार्यल और खजूर के बहुत सारे पेड़ थे कुछ समय के बाद हमें भारत भेजने का इंतिजाम कर दिया गया मुझे याद है सीटियों की आवाज मुझे बहुत आकरशित कर रही थी तट पर एक रेल गाड़ी हमारा इंतिजार कर रही थी उसके डिबे लगभग पाने को चू रहे थे तो मुझे तो बस यही याद है पूरी ट्रीन में ये खबर फैल गई कि हम अपने लक्षे तक पहुँच गए हैं हम फटा फट उत्रे क्योंकि ट्रीन में कुछ दिन बिताने के बाद हम बेचैन थे लेकिन हमारे पास सोचने का वक्त नहीं था क्योंकि अभी हमें लगभग 30 किलोमीटर का सफर और तै करना था लेकिन ये हमारे पहले के 2000 किलोमीटर के सफर के मुकाबले कुछ भी नहीं था बहरहाल अब हम सब ये देखने को सुक्ते की आगे क्या होने वाला है इसलिए हम वहां खड़ी फौजी गाड़ियों में बैठ गए उस गाड़ी में नौसेना की वर्दी पहने भारती असैनिक थे और बाद में यही सैनिक हमारे बहुत अच्छे दोस्त बन गए जब बच्चों को ट्रकों में भर कर तुर्कमेनिस्तान में आश्काबाद से परश्या होते हुए भारत ले जाय जा रहा था तब यादविका की मा को लगा कि वो भी उनके साथ जाएगी लेकिन वो नहीं जा सकी और ऐसे में यादविका को अकेले ही जाना पड़ा येशी की मा के साथ भी ऐसा ही हुआ उन्हें वहीं रूस में ही रुकना पड़ा जबकि मैं और येशी भारत चले गए मानविय संवेदनाओं की परंपरा वाले गुजरात राज्य में जामनगर से 25 किलोमीटर दूर बाला चड़ी में जाम साहब ने लगभग 1000 पोलिश बच्चों के लिए एक कैम्प बनवाया जहां से वो 1942 से 1946 तक रहे पोलिन से आए बच्चों के समूहों का स्वागत करते हुए उन्होंने उनसे कहा था कि तुम अपने आपको बिल्कुल भी अनात्मत समझना अब से तुम नवानगर के निवासी कहलाओगे और मैं नवानगर के सभी लोगों का बापू हूँ इसलिए मैं तुम्हारा भी बापू हूँ कि अवानगर के समूँ हुआ हुआ है हुआ हुआ है है एक बार फिर से मैं बाला चड़ी में यहां इस पहाड़ी पर हूँ यह मेरी पहाड़ी है यहां से आके वहां रसोई घर थे और यह जो जगए आप देख रहे हैं वो हमारे रहने की जगए थी और पीछे वो देख रहे हैं वो पानी की टंकिया थी यह हमारे कैंप की जीवन धारा थी यह बहुत अहम चीज थी हमें इसी से पानी मिलता था मुश्किल सफर को अकेले जहेल कर बाला चड़ी में बापू की सुरक्षा में पहुँचे दो किशोरों के लिए जिन्दगी प्यार का एक बिलकुल अलग नगमा लिख रही थी मुझे तो उसकी हर चीज अच्छी लगती थी क्यूंकि वो पहली लड़की थी जिसके लिए मुझे दिल्चस्पी पैदा हुई थी लेकिन मैं उसे पसंद करता हूँ उसे प्यार करता हूँ ये बताने की हिम्मत मैं 1995 में ही जुटा पाया अब देखिये उस वक्त में शादी शुदा था वो समय अकेली थी और शायद वो एक जीवन साथी ढूनने की सूच रही थी मेरे पास उसे देने के लिए कुछ नहीं था फिर मुझे पता चला कि उसने भी किसी से शादी कर ली है इसलिए इसके बारे में अब बात करने का कोई फायदा ही नहीं था मैं यहाँ खुद को मेहमान जैसा महसूस नहीं करता मैं यहाँ कई बार आया हूँ क्योंकि यह मेरे लिए दूसरे घर जैसा है मुझे लगता है कि यह मेरी अपनी जगए है ऐसा लगता है जैसे मैं अपने घर वापस आ गया हूँ मुझे याद है जब आप यहाँ आए थे हम सब बहुत उसाहित थे हमने आपके कैम को बनते हुए देखा था क्योंकि गर्मी के दिनों में हम वहीं रहते थे एक दिन मेरे पिता ने कहा कि आज वो आने वाले हैं और जब वो इन कैम्पों में आकर बस जाएं तब तुम्हें उनसे मिलना चाहिए हमने वहाँ जाकर आप सब को देखा हमने पूछा ये लोग कहां से आए हैं तो बापू ने हमें बताया कि उन्होंने पहले भी जिक्र किया था कि वो आपको गोद ले रहे हैं और आप सब पॉलेंड से आय थे उन्होंने कहा कि अब ये तुम्हारे भाई बहन है हमने बापू से पूछा कि ये लोग बाला चड़ी में क्यों रह रहे हैं तो इसलिए हम क्या रहे हैं कि हमने उने गोद लिया है। और हमें ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि ब्रिटिश सत्ता नहीं चाहती थी कि हम उन्हें अपने साथ में रखें। लेकिन मैंने कहा कि ये तैकरना मेरा काम है कि मैं किसे गोद लूँगा और किस की दिख्भाल करूँगा। और मैं ये काम अपनी निजी जमीन पे करूँगा और अपने ही पैसों से करूँगा। जब तक इन्हें घर नहीं मिलता, ये जाम नगरी ही माने चाहेंगे। उन दिनों सुरक्षा की भावना पैदा करने के साथ साथ बापु ने ये भी सुनिश्चित किया कि हमारी राष्ट्रिय पहचान नक होए, वो पोलिंड की संस्कृती और हमारे रीती रिवाजों के बारे में जानते थे और उन्हें बहुत पसंद करते थे और वो चाहते थे कि हम उन्हें सुरक्षित रखें, महरानी ने हमें कई ऐसी चीज़ें दी थी, जिन से हमें अपनी संस्कृती को फिर से कायम करने में मदद मिली, क्या आपको हमारी देखभाल करने वाले लोगों, हमारे शिक्षकों और फादर प्लूटा की याद है? फादर प्लूटा, हाँ हमें याद हैं वो, क्योंकि वही हमारे साथ बातचीत करने वाले वायस्क थे, और करनल जेफरी क्लाक थे, वो जो मेरे पिता की तरफ से आपके कैम के प्रशासन के प्रभारी थे, और आपके स्वास्त की देखभाल के लिए मेरी मा ने कैथी को वहा हमनगर से आने वाले डॉक्टरों से बातचीत करती थी और वही ये दिखा करती थी कि आप सभी लोगों को तमाम सही दवाईयां और दूसरी चीजें ठीक तरहा से और ठीक समय पर मिलती रहें अश्रय और कपड़ों के साथ जाम सहब पोलुन की इन बच्चों की अगली पीड़ी के लिए स्वस्थ शरीर और मन के विकास में व्यक्तिकत रुची लेते थे जब बच्चे बाला चड़ी में पहुंचे तो उन्हें खाने को कुछ दिया गया महराजा ने देखा कि बच्चे मूँ बना रहे थे क्यूंकि उनके लिए खाना बहुत मसालेदार था इसलिए उन्होंने कहा चिंता मत करो तो उन्होंने हमारे लिए गुआ से साथ रोसोईय बुलवाए अब मैं आपको बताती हूँ पालक वाली हड़ताल के बारे में जब हम यहां पहुंचे तो शुरू में हमें दो सपता तक पालक दी जाती थी क्योंकि वो तो बहुत सेहतमन चीज होती है ना लेकिन पालक खाना नामुम्किन था इसलिए बच्चों ने वित्रोह कर दिया बड़े लड़कों ने वित्रोह करने के लिए हरताल करने का फैसला किया मैं दर्वाजे पर बैठा हुआ था और मेरे पीछे से मेरे साथी पालक से भरी प्लेट को आगे बढ़ा देते थे और फिर मैं बिना देखे उसे बाहर फेंग देता था फिर मेरे पास दूसरी प्लेट आ जाती थी और इस तरह से आखिरकार हमने पालक की पूरी सबजी से छुटकारा पाही लिया कर्णार करें तरह से फश्ड़ा éं बार मुटकारा यह मेरी क्लास है मैं यहां खड़ा हूँ मैं शायद 15 साल का था तब और यह स्कूल का औरकेस्ट्रा ग्रूप था बाला चड़ी 1945 मैं यहां खड़ा हूँ और यह हमारे भारतिय शिक्षक थे हमारी कॉलनी में स्कूल बनाने के लिए कमरे नहीं थे तो महराजा ने अपना गेस्ट हाउस दे दिया और कहा कि इसे स्कूल की रूप में इस्तिमाल कर लो हमारे क्लासरूम में महराजा और महरानी द्वारा दी गई टेबल और बेंच लगाए गई थी हमारे पास लिखने के लिए कॉपियां तो आ गई थी लेकिन उस वक्त हमारे पास पढ़ने के लिए किताबे नहीं थी कुछ समय के बाद हमें किताबे मिली तो जरूर लेकिन वो कम थी तो उन्हें हर चीज याद करनी पड़ती थी या फर लिखनी पड़ती थी इसी लिए उची कक्षाओं में बच्चों ने अपनी मदद खुद करने का अभियांच शुरू किया और हम अपनी लिखावट में किताबों की नकल बना लेते थी ताकि बाकी बच्चे हाथ से लिखी उन किताबों का स्कूल की पढ़ाई के साथ साथ मुझे जीव जन्तूं में भी गहरी दिल्चस्पी थी मैं अपने लिए पालतू जीव जन्तू हासिल करने के लिए खुद पेड़ों पर चड़कर तोते के बच्चे उतार लाता था मैं कबूतर के भी ऐसे बच्चे ले आता था जिन्हें ठीक से उड़ना भी नहीं आता था हम उनकी चोच खोल कर उन्हें खाना देते थे हम छोटी गिलहरियां भी पगड़ कर लाते थे और आईड्रॉप के लिए इस्तेमाल होने वाले डॉपर से उन्हें दूद पिलाते थे मुझे अब भी उस पिंजरे की याद आती है अगर कोई उसे ढून कर पोलन ला सके तो मुझे खुशी होगी सीखने की दिल्चसपी और मौके सिर्फ किताबों तक सीमित नहीं थे जाम साहब ने उनके सरवांगीन विकास के लिए इंतिजाम किये थे जो अतीद की उनकी कमियों को दूर करने की कोशिश थी वहाँ रेत में पानी के बहाव से नहरे जैसी बंजाय करती थी जो पांच ये दस मीटर चौड़ी होती थी मैं उनमें तैरने का भिहास करता था और मुझे याद है जब एक बार मैंने ऐसी ही दस मीटर चौड़ी नहर को पार किया तो बाला चौड़ी में तैराकी की वो मेरी पहली जीत थी हमारे पास खेल कूड का ज्यादा सामान तो था नहीं तो माहराजा ने हमें वॉलिबॉल, पास्किटबॉल और फुटबॉल वगेरा का सामान दे दिया बाद में जब और मुकाबले होने लगे तो बाहर की भी टीमें आती थी एक बार जब पास की जगह से ओखा नेवी टीम, जो मिलिटरी टीम थी, हमारी टीम के साथ एक मैच खेलने के लिए आई तो माहराजा अपनी बड़ी सी कुर्सी पर बैठ कर हमारा होसला बढ़ाने के लिए ताली बजा रहे थे आखिर कार जब हम दो एक से फाइनल मैच जीद गए तो उन्होंने अपनी टीम को छोड़ कर हमारे लिए ताली बजाई अच्छा बताओ इससे क्या बन सकता है, कुछ बना सकते हो, बॉल बना सकते हो, इन मोजों से, कोशिश करें लाओ बनाते हैं, बाला चड़ी में रहने के शुरुवाती दिनों में हमारे पास बॉल नहीं हुआ करती थी हमें अपने लिए खुद ही बॉल बनानी पड़ती थी बैरक में रहने वाले हम सभी लड़कों के पास मोजे होते थे तो हम साल में सिर्फ एक बार, यानि इस्टर के समय, उनका इस्तिमाल करते थे मेरी दिलचस्पी स्काउटिंग में थी, लेकिन मैं बहुत कमसोर था और बच्पन की बीमारियों की वजह से मैं जंग से पहले उसमें शामिल नहीं हो पाता था बाला चड़ी में मैं इतना सेहतमंद हो गया था कि मैं स्काउट में शामिल होने का अपना वो सपना पूरा कर सका बच्चे चाहे बीमार हूँ या सेहतमंद, बापू हमीशा उनका दिहान रखते थे और उनका मेडिकल स्टाफ भी उसमें लगा रहता था डॉक्टर अमरुतलाल अशानी और दवासाज अनन्त जोशी को सब बहुत प्रेम से याद करते हैं बहुत खुशी हुई आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा मेरी शकल से कुछ याद आ रहा है बिलकुल ये जोशी बिलकुल अपने पिता जी जैसे लगते हो मैं सोचता हूँ कि 80 साल की जिंदगी में नजाने ऐसी कितनी घटनाय हुई होगी लेकिन सिर्फ अमिट यादे ही हैं जो हमारे साथ रहती हैं और यही बाला चड़ी की आपकी यादे हैं जो कभी मिट नहीं सकते ये देखे वो हमारी सेहत का बड़ा ध्यान रखते थे वहां एक अस्पताल था जिसमें वो सबसे बड़े डॉक्टर थे वो बीमारी में हमारी देखभाल किया करते थे लेकिन सबसे अच्छी बात ये थी कि वो दिल के बहुत अच्छे थे वो चोटे बड़े सबसे अच्छा वेभार करते थे मलेरिया की महामारी फैलने पर वो हम सब की देखभाल करते थे और वो हमेशा मुस्कुराते रहते थे बिलकुल आपकी तरह यह तो बहुत खुशी हुई आप लोगों से मिलकर ओ अरे बाई मुझे बहुत खुशी है कि मैं आप लोगों से मिल पाया आप जब चाहें जामनगर आ सकते हैं आप हमारे महमान बनिये और अगर कोई भी जरूरत हो तो हम यहां पर हैं आपकी सेवा के लिए हां क्योंकि यह मेरे पिताके जैसे हैं क्योंकि इन्होंने उन्हें बहुत कम उम्र में देखा था रो मत हां अपना ध्यान रखना हां मलेरिया की चपेट में आकर अस्पताल में भरती होने पर डॉक्टर अशानी से मेरा परचय हुआ था उस समय में काप रही थी बुरी तरह से वो रात में दो बारा कर दिखते थे कि बच्चे किस हालत में थे मझे यकीन है हम सब जिंदगी के आखरी पल तक उन्हें याद रखेंगे नमस्ते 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 जी मेरी यहां पर दुकान हुआ करती थी और मैं सामान लाने के लिए जमूरा गाउं से आता था और मेरे पिता जी बालचड़ी में रहते थे और मैं यहां सैक्ल पर सामान पहुMM पहुचाया करता था और जब आप यहाँ पर आये थे तो मुझे अच्छे से याद है कि हमारी दुकान हुआ करती थी हम सब उस जगे को रूपा नगरी कहा करते थे क्यूंकि आप लोग बहुत सुन्दर थे इसलिए इसका नाम रूपा नगरी पड़ा या यूं कहलीजे कि रूप मतलब सुन्दर तो इस तरह से इसका नाम पड़ा रूपा नगरी मेरी सबसे अच्छी यादें ग्रीश माबास की नहीं है बलकि जाम नगर के उस महल की है जहां महराजा के गराज थे वहां दरजनों कारें हुआ करती थी मुझे और मेरे दोस्तों को उन गाड़ियों में गहरी दिल्चस्पी थी कुछ गाड़ियां खास्तों पर महराजा के घर की महिलाओं के लिए हुआ करती थी वो इस मामले में सबसे अलग थी कि बाहर से देखने पर उसके शीशे में सिर्फ अपनी शकल दिखाई देती थी जबकि भीतर से देखने पर आम शीशे की तरह बाहर की द्रिश देखे जा सकते थे मैंने इस तरह का शीशा जिन्दगी में पहली बार वहीं देखा था आप उसी कार में मेरे साथ सफर कर रहे हैं मुझे इतने वर्षों के बाद आपके साथ उस कार में बैठ कर बहुत खुशी हो रही है जिसमें मेरे पिता आप लोगों से मिलने आते थे आईए हम लोग बहुत कम उम्र के थे यानि मैं मेरे चचेरे भाई बहन और हमारे सभी पोलिश दोस्त जो क्रिस्मस की पार्टियों में शामिल हुआ करते थे और मेरे चाचा स्वर्गिय जाम साहब हमेशा ऐसे आयोजनों का केंद्र रहा करते थे मुझे आद है कुछ लड़के लड़कियों ने पोलन के खुबसूरत पारम पर एक लिबास पहने थे और उन्होंने नृत्ति किया जो हमारे लिए जिग्यासा की चीज थी हमने भी उसे सीखने की कोशिश के और आप लोग वहां क्रिस्मस के गीत का आ रहे थे वहीं पर आंगन के बीच में फिर हम वहां पहुँचे और आप लोग बापू को देखकर बहुत खुश थे और अगर आप मुझसे पूछें कि सबसे बड़ा आकर्शन क्या था तो वो था सैंटा क्लॉस बच्चे चिंतित थे कि सेंट निकलेस आएंगे या नहीं क्योंकि वहां बर्फ तो थी नहीं और स्लेज रेट पर चल नहीं सकती थी हम सब बड़ी चौराहे पर जमा होकर इंतजार कर रहे थे कि देखें आगे क्या होता है अचानक सूर्यास्त के समय तीन उट वहां पहुँचे जिन पर बड़े बड़े थाले लटके हुए थे और उन पर तीन दूत बैठी हुए थे और वहां माजूद हर कोई एकदम हैरान रह गया कि ओ ये तो सैंटा हैं ये कहां से आ रहे हैं सच बताता हूँ सभी बच्चे एकदम मंत्र मुक्द हो गए थे मुझे महराजा के ग्रीश्म आबास में उनसे हुई सबसे अच्छी मुलाकातें आज भी याद हैं वहां हम जी भर के केक और फल खा सकते थे फिर हम दीवार पर गेन मार कर टेनिस खेल सकते थे मैंने जिन्दगी में पहली बार ये खेल वहीं पर खेला था महराजा को देखना आपने आप में कमाल का अन्भव था महराजा तो आखिरकार महराजा थे ये सब कुछ मुझे सबनी जैसा लगता है मैं सबसे पहले इस घर में लगभग सतर साल पहले आया था इसके बाद मैं दो बार और यहां आया हूँ जब हम महल में पहली बार आये तो हम बहुत छोटे थे इसलिए हम यहां खोज आया करते थे लेकिन हम खुद को बहुत स्वतंत्र महसूस करते थे आज ऐसा लगता है जैसे सब कुछ एक सपना था मानों वक्त एक दिम थम गया हो ऐसा लगता है जैसे यह कोई सपनों की जगया हो पोलन में बने एक गुड महराजा स्कुए और जाम सहब के नाम पर स्थापत स्कूलों ने उनकी अनुकंपा और उदारता की स्मृतियों को उसी परंपरा में आभार और आदर के साथ जीवत रखा है हमने जाम सहब और पोलिन के लोगों के बीच एक कड़ी स्थापत की है क्रिस्टीना ने एक ऐसे स्कूल से लगाव करने वालों का समूह बनाया जो समय स्थापत भी नहीं हुआ था और किस्मत से ये समूह प्राच्य विद्या संस्थान में सक्रिया था और वहां के डीन ने इसे संग्रक्षन दिया इस तरहे धीरे धीरे कॉम्यनिजम के खत्म होने के साथ ही एक स्कूल का जन्म हुआ इस स्कूल का नाम रखने के लिए एक शक्सियत की जरूरत थी और इसके लिए पॉलेंड के बच्चों को बचाने वाले एक भारतिये से बहतर नाम और किसका हो सकता था बच्चों को विदा करते समय जब उनसे पूछा गया कि उन्होंने जो कुछ किया है उसकी भरपाई कैसे की जा सकती है तो उन्होंने कहा कि शायद किसी एक दिन एक सकूल या सड़ा का नाम मेरे नाम पर हो जाए हमने अपने शेक्षिक कारिक्रम को इसी सोच के साथ विस्तार दिया कि अगर जाम साहब ने पॉलेंड के लिए बुरे दौर में दूसरे विश्वयुद के दौरान वहां के बच्चों की मदद की थी तो हमें भी उनके नाम को रोशन करने लाए कोई काम करना चाहिए और तभी ये विचार आया कि हमें अपने स्कूल में शरनार्थियों के बच्चों सामाजिक रूप से अलग धलग पड़े बच्चों जैसे अनाथ हाल है के बच्चों को दाखिल करना चाहिए जिने ठीक उसी तरह की मदद की जरूरत है जैसे पॉलेंड के बच्चों को जाम साहब की मदद की जरूरत थी इस साल अपने स्कूल के एक संरक्षक यानि साहसी और शानदार महाराजा की याद में हमने महान भारतिय लेखक टेगोर का एक नाटक मंचित करने का फैसला किया है क्योंकि ये बिल्कुल अनोखा और शानदार नजारा होगा मुझे लगता है कि उस समय बाला चड़ी दुनिया की उन गिनी-चुनी जगहों में से एक थी जहां साल में 365 दिन अनाथाले के सभी बच्चों की मौझूदगी में पोलिंड का जणडा फैराया जाता था क्योंकि उस समय ये खुद पोलिंड में भी संभव नहीं था सुवियत संग के लोगों ने मेरे पिता की हत्या कर दी थी बहरत में महराजा जाम साहब एक तरह से हमारे दूसरे पिता बने मानवता तो देखिए एक ही है और जो लोग मानवता को बाढ़ते हैं जाती, धर्म और राश्ट्रियता के आधार पर वो लोग असल में इश्वर के अनमोल उभार को नश्ट कर रहे हैं मानवता ही मनुश को खुशाल जिन्दगी जीने की एक्षमता देती है पेशे से एक इतिहासकार होने के नाते मेरी दिल्चस्पी आधने के इतिहास में है और वो भी खास तोर पर दूसरे विश्व युद्ध के बारे में मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि फिलोसिफर अलबर्ट श्वासकर की कही ये बात सौफी सदी सही थी कि जंग की हर कबर दरसल हमें सही माइने में शांती की दुहाई देती है यूरोप में युद्ध खत्म हो जाने के बाद भी पॉलिंड में कम्यूनिस्ट शासन था भारत स्वतंतरता प्राप्त करने के करीब था और जाम सहब समेथ सभी माहराजाओं के सामाजिक रुत्बे में काफी कमी आ गए थी 1943 से भारत में वलिवादे में पोलिंड के श्वरणार्थियों के लिए एक पोलिश कॉलनी कायम थी जिसमें बापू के कुछ बच्चे भी 1946 से 1948 तक रहे जब मैं बाला चड़ी के कैम्प में रहता था तब मैं अपनी मा के संपर्क में नहीं था फिर एक दिन कॉलनी के कमांडिंग आफिसर ने मुझे अपने आफिस में बुलाया और इसने बहुत खुशी से मुझे बताया कि रेड क्रॉस से एक पोस्ट कार्ड आया है जिसमें लिखा है कि मेरी मा मुझे ढून रही है और मेरी मा को रेड क्रॉस से पता चला था कि मैं जीवित था और उस वक्त भारत में था तो ये सुनकर मैं बहुत खुश हुआ मैं उस कार्ड को लेकर बाहर भागा जिस पर इस विशे से जुड़ी हुई सारी जानकारी लिखी हुई थी और वो मुझे कमार्णिंग आफिसर ने दिखाई तो मैं खुशी से रूने लगा और मैं दोड़ता हुआ खुशी से उचल रहा था और कह रहा था मेरी माँ जिन्दा है मेरा भाई जिन्दा है और मैं आज भी उस खुशी को याद करता हूँ जब मुझे पता चला था कि इस दुनिया में मेरे अपने परिवार के लोग मौजूद थे और उस दिन मैं बहुत खुश था क्योंकि मुझे अपने परिवार का एक हिस्सा मिल गया था मुझे अपने माँ और भाई का पता चल गया था और मेरे पास लोटने की एक जगे थी मैं अकेला नहीं था मुझे गोद लेने के लिए अमेरिका भीज दिया गया था क्योंकि मुझे पता नहीं था कि मेरे परिवार का कोई सदस्य जिन्दा था या नहीं फिर मेरे साथ रहने वाले एक बड़े लड़के को उसकी मा की लिखी हुई चिठी मिली जिसमें उन्होंने लिखा था कि उस बेकिस्तान में मैं मिसिस गोटावस का और उनकी बेटियों के साथ एक जोपड़ी में रहती हूँ तो उसे मेरी याद थी क्यूंकि मैं अच्छा फुटबॉल खिलाड़ी था और मेरा भी वही सरनेम था तो इस तरह से वो मुझे एक फोटोग्रफर के पास ले गए फिर उसने मेरी तस्वीर अपनी मा के पास भेजी कि यहाँ एक लड़का है जिसका बही सरनेम है और शायद ये उनके परिवार का सदस्य हो लगभग एक महिने के बाद उन्हें एक चिठी मिली और मेरे पास भी एक पत्र आया और मेरी माने लिखा था मेरे प्यारे बेटे मुझे पता नहीं था कि तुम जीवित हो हमने तुमें ढून लिया है और बहुत जल्द ही मैं भी पोलन जाने वाली हूँ मुझे याद है कि 1946 में बाला चड़ी के अनाथाले को बंद कर दिया गया था और वहां बचे हुए बच्चों को वाली वादे भेज दिया गया था वाली वादे में मैं एक साल रहा फिर मैं परिवारों के एक जूठ होने की प्रक्रिया में बापस इंगलेंड पहुँचा क्यूंकि मेरे पिता इंगलेंड में एंडर्स कोर के साथ थे मेरे बड़े भाई आफरिका में थे और मेरे दो भाई रिपबलिक ओफ साउथ आफरिका में थे एक भाई यूगांडा में था और यूथ कोर के साथ फिलिस्तीन में था हम दिसंबर में मिले लेकिन मैं सबसे पहले वहां पहुँच गया था अफ्रिका से मेरे भाई क्रिस्मस से ठीक पहले वहां पहुँचे मेरे तीनों भाई सूट, हैट और साजो सामान से लेज थे और मुझसे दो साल बड़ा भाई बहुत दुबला और लंबा था और उसका हैट थोड़ा टेड़ा था वो कुछ कपड़ों से भरे बैग के बोज से दबा जा रहा था और मैं उसे देख कर एकड़म से हसने लगा वो चिड़ गया और बैग रखकर मेरे पास आया उसने कहा कि तुम अपने बड़े भाई पर हस रहे हो और तुम मार खाना चाते हो छे साल तक अलग रहने के बाद भाईयों ने एक दूसरे का इस तरह से अभिवादन किया मैंने तो बहुत बाद में उससे शादी का प्रस्थाव रखा मेरे ख्याल से ये 2007 के अंद की बात है योरेक पॉलिन में बाय तॉम से आय थे वो फूल दे कर आय थे और उन्हेंने घुटनों पर बैठ कर यहां ठीक इस कुरसी के पास घुटनों पर बैठ कर मुझे एक अंगूठी दी और मुझसे मेरा हाथ मागा मैंने उन्हें स्विकार कर लिया देखिए अगर मैं कभी भारत नहीं जाता तो शायद मैं कभी यादविका से भी नहीं मिल पाता हम महराजा के शुक्र गुजार हैं कि उनकी वज़ा से हम मिले और अब हम साथ-साथ है हवा के थपेडों में धूप से छुलास्ते हुए वो वहां खड़ा है अकेला एकदम अकेला इंतजार में कि इसके बच्चे शायद लौटेंगे वो जरूर लौटेंगे सालों से सोय हुए ये बच्चे फिर से जागेंगे यादों के साए से एक पल के लिए शायद फिर जीवित हो जाए एक मुश्किल बच्पन वो जुदाई वो पुरानी खुश्णुमा चाहत वो पुरानी खुश्णुमा यादे एक खुश्णुमा जगा की जिसने सीने से लगाया था पूरी दुनिया में बिखरे हुए खोचुके पॉलेंड के बच्चों को मैं हमेशा पॉलेंड के प्रती वफादार रहूँगा और हमेशा आपके देश के भविश्यों से हमदर्दी रखूँगा मुझे यकीन है कि पॉलेंड स्वतंत्र होगा और आप दमन से मुक्त अपने देश में अपने घर लोटेए जब तक पूरी दुनिया में मशूर पॉलिश जज़बा कायम है तब तक आपके देश के स्वतंत्रता भी पक्की है बाला चड़ी जामनगर में पॉलिश बच्चों के कैम का खत्म होना ज़रूरी तो था लेकिन सच पूछिए मुझे तो बहुत बुरा लगा मैं तो बहुत ज्यादा उदास था क्यूंकि कुछ वर्षूं तक वहीं तो मेरा घर था चेहिंद जढ ₩ जा मिन्चे तो किली तो जहाएन मार लेका मुझे मुझे तो बहुत तो बहुत NBC तो गाइस आपको भारत के नवानगर के महाराजर दिखविजे सिंग जी के बारे में चान कर कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताईए और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए यूट्यूब में हमारी चैनल के इंस्ट्रॉमर को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलें मिलते अगले वीडियो में